Hello student, welcome to Unite classes. तो आज मैं लेकर आया हूँ second video of chapter number 2 unit and measurement. तो यूनिट एंड मेजरमेंट का ये पार्ट 2 है। अगर आपने पार्ट 1 नहीं देखा है तो पार्ट 1 देख लीजिए, क्योंकि पार्ट 1 पार्ट 2 से रिलेटेड है। तो हमारा टॉपिक क्या है? डायमेंशनल एनालिसिस। तो मैं सबसे पहले डायमेंशनल फॉर्मूला कराऊंगा, उसके बाद उसके यूज़ कराऊंगा और उसके बाद उसके लिमिटेशन। तो पूरा डायमेंशनल एनालिसिस यही वीडियो में मैं कवर कर लूँगा। तो डायमेंशनल एनालिसिस में सबसे पहले डायमेंशनल किसको बोलते हैं, तो क्या किसको बोलते हैं, तो डेफिनेशन यहाँ पे लिखी है, मैं आपको समझाता हूँ। उससे पहले कि आपने कौन सी कौन सी क्वांटिटी पढ़ी है, फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी और डिराइव फिजिकल क्वांटिटी। तो जो भी derive physical quantity, derive physical quantity quantity कौन सी कौन सी है, तो मान लो एरिया है, स्पीड है, वेलोसिटी है, डिस्टेंस है, एक्सेलरेशन है, फोर्स है। तो ये सब कौन सी है, डिराइव फिजिकल क्वांटिटी। और फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी कितनी है, 7 है टोटल। मास है, उसके बाद लेंथ है, उसके बाद टाइम है, उसके बाद करंट है, ल्यूमिनस इंटेंसिटी है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस है। तो ये जो है उसको क्या बोलते हैं हम, उसको बोलते हैं फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी। तो जो भी डिराइव क्वांटिटी है, डिराइव्ड क्वांटिटी, फिजिकल क्वांटिटी, उसको हम किस में चेंज करते हैं, fundamental physical quantity, physical quantity. तो ये conversion of derive physical quantity into fundamental physical quantity, उसको हम क्या बोलते हैं, डायमेंशनल फार्मूला। तो देखो मैं डेफिनेशन रीड करता हूँ। द डायमेंशनल और द फिजिकल क्वांटिटी, किसी भी फिजिकल क्वांटिटी के जो डायमेंशन होता है, are the power to which the unit of the base quantity, base quantity मतलब कौन सी, fundamental quantity, are raise to represent a derive quantity. मतलब क्या कि जो डिराइव क्वांटिटी है वो फंडामेंटल क्वांटिटी में कन्वर्ट होती है, किसके, किसके थ्रू, पावर के थ्रू। मैं आपको एग्जांपल देता हूं, तो आपको कौन से कौन से याद रखने हैं फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी। तो सबसे पहले लेंथ, क्या है लेंथ, तो लेंथ याद रखना, लेंथ को हम डिनोट करते हैं कैपिटल एल से, ये कन्वर्ट, ये आपको याद रखना पड़ेगा। उसके बाद मास है तो इसको डिनोट करते हैं हम कैपिटल एम से। उसके बाद हमारे पास टाइम है तो इसको डिनोट करते हैं हम कैपिटल टी से। और उसके बाद टेम्परेचर है, टेम्परेचर उसको हम डिनोट करते हैं कैपिटल के से। उसके बाद करंट है तो करंट को डिनोट करते हैं हम कैपिटल ए से, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटी के जो डायमेंशनल फॉर्मूला इससे डिराइव्ड होंगे। तो मैं आपको एग्जांपल कराता हूँ। फॉर एग्जांपल मैं अब स्टार्ट करता हूँ फंड, ए, डायमेंशनल फॉर्मूला। तो सबसे पहले मान लो आपको एरिया का डायमेंशनल फॉर्मूला फाइंड करना है, किसका, एरिया का। तो एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू लेंथ।
वो लेंथ इंटू लेंथ होगा, मतलब साइड इंटू साइड, वो किसके लिए होगा, स्क्वायर के लिए। उसके बाद मैं लेता हूँ रेक्टेंगल के लिए, तो लेंथ इंटू ब्रेथ होगा। तो इन शॉर्ट क्या होगा, वो लेंथ ही होगा, मतलब क्या मिलेगा, लेंथ का स्क्वायर। क्या होगा, लेंथ का स्क्वायर होगा। तो यहाँ पे लेंथ को किससे डिनोट करता हूँ, कैपिटल एल से। तो यहाँ पे क्या होगा, कैपिटल एल। और याद रखना जो भी Dimensional formula है उसको हम स्क्वायर ब्रैकेट से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं, स्क्वायर ब्रैकेट से। तो यहाँ पे क्या आएगा, स्क्वायर ब्रैकेट आएगा। तो बेस क्वांटिटी कितनी है टोटल, ये तीन आपको याद रखनी पड़ेगी। लेंथ है उसको डिनोट करते हैं एल से, मास है उसको डिनोट करते हैं एम से, और टाइम है उसको डिनोट करते हैं हम टी से। तो ये बेस क्वांटिटी है। उसका मैं, उसके बाद मैं और एग्जांपल देता हूँ आपको। फॉर एग्जांपल हमको करना है डिस्टेंस का। तो डिस्टेंस किसमें होता है, लेंथ में, तो यहाँ पे भी लेंथ आएगा। तो डिस्टेंस का क्या होगा Dimensional formula, एल वन होगा, क्योंकि यहाँ पे पावर वन है, तो क्या होगा यहाँ पे एल वन। यहाँ पे पावर टू था तो क्या हुआ, एल टू। उसके बाद मैं लेता हूँ डिस्प्लेसमेंट, क्या लेता हूँ, डिस्प्लेसमेंट। तो डिस्प्लेसमेंट भी क्या होगा, सेम वही, वो भी क्या होता है, लेंथ। तो यहाँ पे क्या होगा, L raise to one square bracket में। उसके बाद मैं लेता हूँ आपको स्पीड लेता हूँ। अब यहाँ पे मैं स्पीड ले लेता हूँ, चलो। तो स्पीड इक्वल टू क्या होता है, वो क्या होता है, डिस्टेंस बाय टाइम होता है। तो डिस्टेंस की, डिस्टेंस किसमें मेजर करता हूँ, लेंथ के अंदर, तो यहाँ पे क्या आएगा एल वन, और टाइम किसमें मेजर करता है, टी के अंदर, तो यहाँ पे क्या आएगा टी वन। अब ये ऊपर जाएगा तो याद रखना जो प्लस ऊपर जाता है तो क्या होता है, माइनस। तो मैं यहाँ पे टी वन प्लस है तो ऊपर जाएगा तो माइनस होगा, तो क्या मिलेगा L one T minus one. उसके बाद मैं लेता हूँ वेलोसिटी का, तो वेलोसिटी इक्वल टू क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट, तो इसको मैं डी से डिनोट करता हूँ और टाइम नीचे टी होता है। फॉर्मूला क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम। तो डिस्प्लेसमेंट का एल वन और टाइम का क्या होगा, टी वन, तो क्या मिलेगा L one T minus one. तो आप चेक करोगे तो कुछ कुछ क्वांटिटी का Dimensional formula सेम होता है, जैसे डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट का Dimensional formula सेम है, स्पीड वेलोसिटी का Dimensional formula सेम है। अब जो दूसरे Dimensional formula है मैं आपको मैं अब, अब कराता हूँ। अब मैं लेता हूँ एक्सेलरेशन, तो क्या लेता हूँ एक्सेलरेशन। तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है, तो एक्सेलरेशन होता है वेलोसिटी बाय टाइम होता है। तो अभी हमने वेलोसिटी का Dimensional formula डिराइव किया था, क्या था वो, वो था L one T minus one. तो यहाँ पे क्या पुट करूंगा, L one T minus one upon T one. अब ये प्लस वन है, ऊपर जाएगा तो माइनस वन, तो क्या होगा L one T one minus one और ये टी वन माइनस वन, तो क्या होगा minus one minus one minus two होगा, तो क्या मिलेगा L one T minus two होगा। तो ये क्या होगा Dimensional formula of एक्सेलरेशन। अब मैं फोर्स लेता हूँ, तो फोर्स इक्वल टू क्या होता है, तो फोर्स इक्वल टू होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। क्या होता है फोर्स का फॉर्मूला होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। तो मास को किससे डिनोट करता हूँ, कैपिटल एम से, तो यहाँ पे आएगा कैपिटल एम। उसके बाद क्या है हमारा एक्सेलरेशन, तो हमने डिराइव किया है वो क्या है L one T minus two. तो ये क्या होगा फोर्स का Dimensional formula, क्या होगा M one L one T minus two. उसके बाद मैं लेता हूँ वर्क, तो वर्क क्या होता है, तो होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है। तो याद रखना जो वर्क है और जो टॉर्क है, यहाँ पे टॉर्क लिख देता हूँ मैं, तो वर्क और टॉर्क का फॉर्मूला सेम है। क्या है? फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। सिर्फ टॉर्क में क्या होता है? परपेंडिकुलर डिस्प्लेसमेंट, और वर्क में क्या होता है? कोई भी डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? वर्क होता है। तो यहाँ पे क्या होगा? फोर्स है, तो मतलब फोर्स का क्या Dimensional formula है? तो वो है M one L one T minus two है। और डिस्प्लेसमेंट किसमें होता है? लेंथ में, तो यहाँ पे एल वन होगा, तो क्या होगा? एल वन एल वन, तो वन प्लस वन क्या होगा? टू। तो क्या फाइनल फॉर्मूला मिलेगा हमको? M one L two T minus two. क्या होगा? M one L two T minus two. उसके बाद मैं एनर्जी लेता हूँ, तो एनर्जी किसके फॉर्म में होता है? या तो potential energy, kinetic energy, mechanical energy. तो मान लेता हूँ मैं पोटेंशियल एनर्जी, तो क्या होगा? एम जी एच। तो एम का एम, एम क्या होता है? मास, तो एम वन। अब जी क्या है? एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, तो वो भी आपको इसमें ऐड कर देना। मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का भी Dimensional formula सेम, वो क्या होता है? L one T minus one. तो क्या होगा यहाँ पे एम वन, अब यहाँ पे क्या होगा? L one T minus two, L one T minus two. और हाइट का क्या होता है? हाइट किसमें मेजर करता है? लेंथ में, तो यहाँ पे एल वन होगा। तो यहाँ पे क्या मिलेगा? M one L two T minus two. तो आप चेक करोगे तो देखो वर्क, टॉर्क, एनर्जी, वो सबका क्या होता है? फॉर्मूला सेम होता है। देखो यहाँ पे M one L two T minus two, M one L two T minus two, इसको स्क्वायर ब्रैकेट में हम पुट करेंगे। उसके बाद आप चेक करोगे तो देखो हाँ, एक्सेलरेशन और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, उनका भी Dimensional formula सेम होता है। वो क्या होता है? L one T minus two. तो एग्जाम में कभी कभी क्वेश्चन आता है, write down the physical quantity which are having same dimensional formula, which are having same dimensional formula. तो कौन से कौन से होंगे? Acceleration, acceleration due to gravity, उसके बाद है वर्क, टॉर्क, एनर्जी, और आपको हीट भी याद रखना है, कौन सा हीट, तो हीट का भी Dimensional formula के सेम है। अब आपको एनर्जी बोले तो एनर्जी कोई भी हो सकती है, potential energy, kinetic energy, mechanical energy, कोई भी एनर्जी, उनका Dimensional formula क्या होगा? सेम। क्या होगा? M one L two T minus two. और मैं दूसरे कर रहा हूँ Dimensional formula. तो लास्ट में, लास्ट में हमने वर्क का Dimensional formula डिराइव किया था। तो वर्क का Dimensional formula क्या था? तो वो था M one L two T minus two था। अब मैं उसके बाद डिराइव कर रहा हूँ पावर का। तो पावर इक्वल टू क्या होता है? वो होता है वर्क डन बाय टाइम। तो वर्क बाय टाइम, तो वर्क का क्या है Dimensional formula? वो है M one L two T minus two, और यहाँ पे टी वन, तो ये ऊपर माइनस वन जाएगा तो क्या होगा? माइनस थ्री हो जाएगा, तो होगा M one L two three T raise to minus three. देखो यहाँ पे माइनस टू, ऊपर आएगा minus one, minus two, minus one, क्या होगा? माइनस थ्री। तो क्या होगा? M one L two T raise to minus three. उसके बाद मैं प्रेशर लेता हूँ, तो प्रेशर क्या होता है? तो प्रेशर होता है, होता है फोर्स बाय एरिया।
फोर्स पर यूनिट एरिया। तो फोर्स किसमें होता है, तो फोर्स का dimensional formula M one L one T minus two और एरिया का क्या है एल टू। अब ये ऊपर जाएगा तो क्या होगा एम वन एल, ये माइनस टू होगा और यहाँ पे प्लस वन और ये टी माइनस टू, तो क्या होगा M one L raise to minus one और T raise to minus two. तो देखो प्रेशर और दूसरा क्या नाम है स्ट्रेस, उनका सेम Dimensional formula है। क्या है, प्रेशर का भी same force by area M one L one T minus two, उसके बाद डिवाइड बाय एल टू, तो क्या होगा फॉर्मूला भी सेम है, फोर्स बाय एरिया क्या होता है वो प्रेशर और स्ट्रेस दोनों का Dimensional formula सेम है। वो क्या है M one L raise to minus one और T raise to minus two. उसके बाद मैं लेता हूँ हाँ टेंशन, तो टेंशन का Dimensional formula किसके जैसा है, फोर्स के जैसा। तो याद रखना टेंशन का Dimensional formula सेम है, किसके जैसा, फोर्स। तो क्या है वो, मैंने यहाँ पे लिखा है फोर्स का क्या है M one L one T minus two, तो ये किसका है, टेंशन का Dimensional formula. उसके बाद मैं लेता हूँ सरफेस टेंशन, क्या लेता हूँ सरफेस टेंशन। तो सरफेस टेंशन का क्या होगा, तो सरफेस टेंशन, तो सरफेस टेंशन क्या होता है, होता है फोर्स पर यूनिट लेंथ। तो फोर्स का Dimensional formula क्या है, वो है एम वन, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ M one L one T minus two और लेंथ का क्या है एल वन, तो क्या मिलेगा M one L zero T raise to minus two. ये क्या होगा surface tension, force by length, तो M one L one sorry M one L zero T raise to minus two. उसके बाद कोई दूसरे ऐसी ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जिनका कोई Dimensional formula नहीं होता, जैसे for example supplementary physical quantity पढ़ा था, उसमें क्या था एंगल, तो एंगल का भी कोई Dimensional formula नहीं होता, मतलब क्या होगा M zero L zero T zero, मतलब नो Dimensional formula. उसके बाद है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, तो उनका भी क्या होता है नो Dimensional formula, तो डायमेंशनल लेस है, तो होगा डायमेंशनल लेस, ठीक है। उसके बाद मैं लेता हूँ हाँ, उसके बाद है स्ट्रेन। तो स्ट्रेन क्या होता है, स्ट्रेन का फॉर्मूला होता है original length upon final length, तो उसका भी क्या होगा, दोनों लेंथ लेंथ है तो लेंथ लेंथ कैंसिल होगा, तो उसको भी क्या है डायमेंशनल लेस क्वांटिटी है, तो स्ट्रेन भी क्या है डायमेंशनल लेस क्वांटिटी है। उसके बाद है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जो आपने पढ़ा हुआ Class 10 में, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स भी क्या है डायमेंशनल लेस क्वांटिटी। उसके बाद है रिलेटिव डेंसिटी, तो रिलेटिव डेंसिटी इसका भी क्या है नो Dimensional formula, मतलब वो भी डायमेंशनल लेस क्वांटिटी है। तो एग्जाम में क्वेश्चन कैसा आता है, name the physical quantity which are having no dimensional formula, जिसका कोई Dimensional formula, फॉर्मूला नहीं है, तो वो क्या है एंगल, ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो, उसके बाद है स्ट्रेन, उसके बाद है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और उसके बाद क्या है रिलेटिव डेंसिटी। तो ये क्या था, ये मैंने करा है Dimensional formula, मतलब Dimensional formula कैसे होता है। तो Dimensional formula मेन कौन से तीन यूज होते हैं, तो एम यूज होता है, एल होता है और टी यूज होता है। तो आपको कौन से कौन से याद रखने हैं मैं आपको यहाँ पे कराता हूँ। तो कौन से कौन से, सबसे पहला डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट, तो वो क्या होगा, वो होगा एल वन। उसके बाद क्या है, स्पीड या तो वेलोसिटी सेम है, L one T minus one. ये याद रखना आपको, क्योंकि जो Dimensional formula है वो क्लास 12 में भी आएगा, क्लास 11 में हर चैप्टर में आएगा, क्लास 12 में हर चैप्टर में आएगा, क्योंकि कोई भी फिजिकल क्वांटिटी पढ़ोगे तो Dimensional formula तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, तो ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद क्या हमारे पास एक्सेलरेशन या जी, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, वो क्या होता है, तो होता है L one T minus two होता है। उसके बाद है हमारे पास फोर्स, तो वो क्या होता है, वो होता है M one L one T minus two. उस फोर्स और सरफेस और ये टेंशन, फोर्स और टेंशन सेम है, तो यहाँ पे टेंशन लिख देता हूँ। उसके बाद है हमारे पास हाँ, वर्क, एनर्जी, उसके बाद हीट और उसके बाद टॉर्क, तो उनका सेम Dimensional formula है, वो क्या है, M one L two T minus two है। तो ये जो इतनी फिजिकल क्वांटिटी है, इतने तो आपको याद तो रखने ही पड़ेंगे, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, ये हर जगह यूज होंगे, क्योंकि ये इसके डायमेंशनल एनालिसिस में dimension के यूज भी है, उसमें भी ये फिजिकल क्वांटिटी तो आने ही वाली है, तो ये तो आपको याद रखना है। अब हम करेंगे यूज ऑफ Dimensional formula. अब हम करेंगे यूज ऑफ Dimensional formula. जो हमने Dimensional formula भी हमने डिराइव किए, क्वेश्चन किए, उसका अब यूज किसमें है। तो सबसे पहले checking the correctness of formula, जो भी आपको फॉर्मूला दिया होगा उसको आपको चेक करना होगा। तो कैसे, जैसे Maths में करते थे हम L H S equal to R H S, वैसे हमको चेक करना। Second, conversion of one system of unit to another. तो हमने conversion of one system of unit के एग्जाम्पल में आपको, जैसे मैं आपको बताता हूँ कि एम सी, एम के एस को चेंज करो सी जी एस में या एफ पी एस में, तो ये क्या होगा, conversion of one system of unit to another. उसके बाद क्या है, डेरिवेशन ऑफ फॉर्मूला। तो मतलब क्या कि जैसा force equal to mass into acceleration ही क्यों होता है, हमने जो फोर्स पढ़ा तो क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन ही क्यों होता है, ये फोर्स मास बाय एक्सेलरेशन क्यों नहीं होता, तो वो हम किसमें कवर करेंगे, डेरिवेशन ऑफ Dimensional formula. तो मैं सबसे पहला फर्स्ट स्टार्ट करता हूँ checking the correctness of formula. जो भी हमारा फॉर्मूला है उसको हमको चेक करना है, वो राइट है कि रॉन्ग है। तो मैं आपको एग्जाम्पल कराता हूँ। तो example, for example E equal to M C square, क्या है हमारे पास, E equal to M C square. तो E क्या है हमारा, यहाँ पे E हमारा एनर्जी है। उसके बाद क्या होगा, M, तो M होगा मास, और ये C क्या होगा, ये होगा वेलोसिटी या तो स्पीड। तो मैं यहाँ पे स्पीड ले लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले क्या लूँगा, एल एच एस। तो एल एच एस क्या हमारा, तो एल एच एस हमारा एनर्जी है। तो एनर्जी का Dimensional formula क्या है, तो वह है M one L two T minus two. तो ये हमारा हुआ एनर्जी का Dimensional formula. अब हम करेंगे R H S, right hand side. तो राइट हैंड साइड क्या है हमारे पास, मास है। तो मास का क्या होता है, मैं पहला फॉर्मूला लिख देता हूँ, मास मास इंटू सी स्क्वायर। तो मास क्या होता है एम वन, सी क्या होता है स्पीड, तो स्पीड के Dimensional formula क्या है L one T minus one, उसका स्क्वायर। तो क्या होगा यहाँ पे, तो ये होगा M one L two T minus two, ये one into two two minus one into two, तो माइनस टू, तो क्या होगा M one L two T minus two. तो आप चेक करोगे एनर्जी का भी Dimensional formula क्या है M one L two T minus two, और आर एच एस जो हमने सॉल्व किया उसका भी क्या है M one L two T minus two. मतलब क्या है कि L H S equal to R H S, the given equation is dimensionally correct. ये हमको जो इक्वेशन दी है ना, ये जो इक्वेशन है वो क्या है, डायमेंशनली करेक्ट है। मैं सेकंड एग्जांपल लेता हूँ। For example half M V square equal to M G H, ये हमारा काइनेटिक एनर्जी है और ये हमारा पोटेंशियल एनर्जी है। ये हमको चेक करना है कि करेक्ट है या तो रॉन्ग है। तो मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ, ये मास है हमारा, ये हमारा वेलोसिटी है, ये एम मास है, ये जी क्या है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, मतलब एक्सेलरेशन है। उसके बाद ये हाइट, ये एच क्या है हाइट है। तो सबसे पहले हम फाइंड करते हैं एल एच एस। तो एल एच एस तो क्या होगा, वो है हाफ एम वी स्क्वायर। तो आपको याद क्या रखना है कि जो भी कांस्टेंट होता है वो Dimensional formula में काउंट नहीं होता। तो ये कांस्टेंट है वन बाई टू, ये काउंट नहीं होगा। जैसे पाई है तो पाई भी काउंट नहीं होगा, मतलब कोई भी नंबर है या तो कांस्टेंट है वो Dimensional formula में काउंट नहीं होता। तो ये वन बाई टू हम कैंसिल कर देंगे। तो सिर्फ क्या लेंगे, मास और वेलोसिटी। तो मास का क्या होता है एम वन, और वेलोसिटी क्या होता है तो एल वो होता है L one T minus one, उसका स्क्वायर है। तो क्या होगा, ये होगा M one L two T minus two. ये हमको क्या मिला, एल एच एस मिला। अब आर एच एस फाइंड करते हैं। तो आर एच एस क्या है हमारे पास, तो है एम जी और एच। तो एम क्या है मास, तो मतलब एम वन, जी क्या है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, तो होगा L one T minus two, और एच क्या है हाइट, तो होगा एल वन। तो क्या होगा यहाँ पे एम वन, ये वन वन, तो वन प्लस वन क्या होगा टू, तो ये होगा एल टू और ये होगा टी माइनस टू। तो क्या हुआ M one L two T minus two. तो ये देखो एल एच एस भी क्या है M one L two T minus two, दूसरा क्या है M one L two T minus two R H S था। तो ये क्या मिला L H S equal to R H S, मतलब क्या कि गिवन इक्वेशन इज डायमेंशनली करेक्ट। ये जो इक्वेशन है वो करेक्ट है। उसके मैं और एग्जांपल आपको मैं कराता हूँ। फॉर एग्जांपल थर्ड एग्जांपल लेता हूँ, v equal to U plus A T. Third example है v equal to U plus A T. तो मैं सबसे पहले बता देता हूँ ये हमारा क्या है, तो फाइनल वेलोसिटी है ये हमारा, ये u क्या है हमारा इनिशियल वेलोसिटी, तो ये इनिशियल वेलोसिटी। उसके बाद ये हमारा a एक्सेलरेशन है, तो ये हमारा एक्सेलरेशन है, और ये जो t है वो टाइम है, तो t टाइम है। तो याद रखना जब भी किसी भी इक्वेशन में आप, आपके पास प्लस है तो आपको जितने प्लस है उतनी बार आपको आर एच एस सॉल्व करना है। तो यहाँ पे आर एच एस में यू है और यहाँ पे ए टी है, उसके बीच में प्लस है, तो आर एच एस आप दो फाइंड करोगे। कैसे मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले मैं एल एच एस फाइंड करता हूँ। तो एल एच एस क्या है, वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी है, मतलब वेलोसिटी है, तो क्या होगा L one T minus one. ये हुआ हमारा किसका फॉर्मूला, फाइनल का, एल एच एस का। अब यहाँ पे क्या करना है, देखो आर एच एस में दो क्वांटिटी है, एक तो यू है और ए टी है, तो यू को अलग से करना है और ए टी को अलग से करना है, क्योंकि बीच में क्या है, प्लस है। तो जब भी आपको प्लस मिले या तो माइनस मिले तो आपको क्या करना है, डिफरेंट डिफरेंट अलग अलग से करना है। तो यहाँ पे क्या होगा, यू, तो यू क्या है, वो हमारा आर एच एस है, तो यहाँ पे मैं आर एच एस वन देता हूँ तो आपको क्लियर हो। तो ये क्या है, यू, मतलब वो भी क्या है, वेलोसिटी है, तो क्या होगा L one T minus one. उसके बाद क्या है हमारे पास, आर एच एस टू लेता हूँ, वो हमारे पास है ए इंटू टी, तो ए क्या है, एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन क्या होगा, तो एक्सेलरेशन होगा L one T minus two, और ये हमारे पास टाइम है टी वन, तो ये क्या होगा T minus two plus one, तो माइनस वन होगा, तो क्या होगा L one T minus one. तो आप चेक करोगे, देखो L H S L one T minus one, R H S one, L one T minus one, R H S two, L one T minus one है, तो मतलब ये क्या है, ये इक्वेशन डायमेंशनली करेक्ट है। उसके बाद मैं दूसरी एग्जांपल आपको मैं कराता हूँ। फोर, फॉर एग्जांपल आपको करना है V square equal to U square plus two A S, ये आपको करना है। वी क्या है, final velocity, U initial velocity, A acceleration, और ये एस क्या है, डिस्प्लेसमेंट, एस क्या है हमारा डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। तो क्या करेंगे हम यहाँ पे, तो सबसे पहले एल एच एस फाइंड करेंगे। तो एल एच एस वो क्या है, फाइनल वेलोसिटी, मैंने यहाँ पे लिखा है ना फाइनल वेलोसिटी, तो वो क्या होता है L one T minus one, और उसका स्क्वायर करना है, तो इसका स्क्वायर करेंगे तो होगा L one T minus two, ये हमारा हुआ वी स्क्वायर का। अब R H S one find करेंगे क्योंकि बीच में क्या है, प्लस है, तो आर एच एस वन क्या होगा, तो होगा यू स्क्वायर, तो यू क्या होगा, वो भी क्या है इनिशियल वेलोसिटी, तो होगा L one T minus one और उसका स्क्वायर, तो क्या होगा L two T minus two. ये क्या हुआ हमारे पास आर एच एस वन मिला। अब आर एच एस टू फाइंड करता हूँ, तो आर एच एस टू क्या है हमारे पास, वो है टू ए एस। तो मैंने बोला कि Dimensional formula में जो कांस्टेंट होते हैं वो यूज नहीं होते, उसको हम काउंट नहीं करते, तो यहाँ पे टू नहीं आएगा, सिर्फ ए एस आएगा। तो ये क्या है हमारा एक्सेलरेशन, तो होता है L one T minus two, और ये एल है, ये डिस्प्लेसमेंट है, तो डिस्प्लेसमेंट क्या होता है एल वन, तो ये क्या होगा वन प्लस वन टू, तो ये होगा L two T minus two. तो आप चेक करोगे तो यहाँ पे L two T minus two, L two T minus two, L two T minus two, मतलब क्या होगा ये L H S equal to R H S. The given equation is dimensionally correct. अब ये फिफ्थ आप अपने आप से ट्राई करो, अगर आपकी करेक्ट आ रही है या रॉन्ग आ रही है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। तो क्या है दूसरी इक्वेशन है S is equal to U T plus half A T square, ये आपको ट्राई करना है। मैं आपको बता देता हूँ ये एस डिस्प्लेसमेंट है, क्या है एस डिस्प्लेसमेंट, उसके बाद ये यू क्या है, यू इनिशियल वेलोसिटी है, वो हमने यहाँ पे यूज़ की है। टी क्या है, टाइम है, उसके बाद वन बाई टू है, और ये ए क्या है, एक्सेलरेशन है, और टी क्या है, टाइम, टी स्क्वायर क्या है, टाइम है। तो ये काइनेमेटिक्स की इक्वेशन है। ये मैंने जितनी भी करा है ना, ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड, तो ये थर्ड आपको करना है, ये एक एग्जाम में आता है, तो ये आप ट्राई करना। उसके बाद हम second use of dimensional formula करते हैं कि conversion of one unit to another. तो सेकंड टॉपिक है conversion of one system of, of unit. तो सेकंड टॉपिक है conversion of one system of unit to another. तो इसके लिए हमने क्या पढ़ा था, फिजिकल क्वांटिटी। तो फिजिकल क्वांटिटी को हम कैसे लिखते हैं, तो कोई भी फिजिकल क्वांटिटी होती है वो होता है एन इंटू यू होता है, हमने ये करा था एन न्यूमेरिकल वैल्यू और यू यूनिट है। तो यहाँ पे एक यूनिट को दूसरे यूनिट में कन्वर्ट करना है, तो मैं, मैं इसको यहाँ पे ले लेता हूँ एन वन यू वन और दूसरी लेता हूँ एन टू यू टू। तो आप चेक करो कि कोई भी फिजिकल क्वांटिटी है, आप यूनिट चेंज करो लेकिन वही की वही फिजिकल क्वांटिटी रहेगी। जैसा मास है तो मास का कौन सा कौन सा यूनिट है, केजी है और ग्राम है, लेकिन वो रहेगा तो क्या, मास। तो इसको हम क्या बोलते हैं, फिजिकल क्वांटिटी वो सेम होती है, आप कन्वर्ट करो तो भी क्या होगी, सेम। तो मतलब N one U one equal to N two U two. अब आपको फाइंड करना होगा दूसरे यूनिट, मतलब for example N two unit. तो उसके लिए फॉर्मूला आपको याद रखना है, ये होगा एन वन और ये होगा M one divide by M two, उसका पावर ए, उसके बाद है L one divide by L two उसका पावर बी, और याद रखना है T one divide by T two उसका पावर सी। ये आपको याद रखना है। सिंपल है, क्या है कि N two M one divide by M one divide by M two raise to A, L one divide by L two raise to B और T one divide by T two raise to C है। ये हमारा क्या है, फॉर्मूला है, ये आपको याद रखना है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन आए conversion of one system of unit to another, मैं आपको क्वेश्चन कराता हूँ, ज़्यादा क्लियर होगा। ये फर्स्ट क्वेश्चन है कि कन्वर्ट वन न्यूटन इंटू डायन। तो न्यूटन क्या है, हमारा एम के एस यूनिट है, तो ये एम के एस है, और ये हमारा क्या है, सी जी एस है, तो ये सी जी एस। तो कन्वर्ट वन न्यूटन इंटू डायन, तो वन न्यूटन मतलब क्या, तो न्यूटन किसकी एस आई यूनिट है, वो फोर्स की। तो फोर्स क्या होता है, फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। तो मास किसमें फाइंड करते हैं, केजी में, और एक्सेलरेशन किसमें होता है, हमारा एक्सेलरेशन होता है मीटर पर सेकेंड स्क्वायर में। अब इसका Dimensional formula क्या होगा वो भी मैं, वो भी मैं लिख डालता हूँ। तो ये M one L one T minus two, ये उसका Dimensional formula है फोर्स का। तो यहाँ पे देखो, आप चेक करोगे तो यहाँ पे सबसे पहले आपको डिसाइड करना होगा कि ए की वैल्यू क्या है, बी की वैल्यू क्या है और सी की वैल्यू क्या है। तो यहाँ पे ए की वैल्यू क्या है हमारे पास, तो ए इक्वल टू क्या है हमारे पास, तो ए की वैल्यू वन है, मास का पावर क्या है वन, तो यहाँ पे वन, बी की वैल्यू क्या है पावर वन, और सी की वैल्यू क्या है पावर टू। अब हमको कन्वर्ट करना है, ये एम के एस है, तो एम के एस मतलब क्या होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे मास किस में होगा, मास केजी में होगा, तो वन के जी होगा यहाँ पे, तो वन के जी इक्वल टू कितना ग्राम होता है, वो होता है थाउजेंड ग्राम। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ten raise to three gram, ये हमारा एम वन हुआ। यहाँ पे मैं एम वन लिखता हूँ, ये हमारी फर्स्ट है ना, जो हमको दी है वो एम वन और जो हमको फाइंड करनी है वो एम टू, तो ये एम वन हुआ। अब ये हमारे पास एम टू क्या है, तो एम, एम टू है सी जी एस, तो यहाँ पे के जी यूज़ करना है एम के एस में, और सी जी एस जो हमको फाइंड करना है उसमें ग्राम यूज़ करना है। तो एम टू क्या है, ग्राम, वो भी किसकी यूनिट है, मास की, वो क्या होगा वन ग्राम, तो ये हमने वन ग्राम किया। उसके बाद मैं एल टू फाइंड करता हूँ, तो यहाँ पे एल वन और एल टू करता हूँ। तो जो एल वन है वो मीटर है, और यहाँ पे जो एल टू है जो हमको फाइंड करना है वो सेंटीमीटर है। मैं आपको लिख के बताता हूँ ये क्या है, एम के एस। तो एम मतलब क्या, मीटर, ये के, के मतलब के जी और एस मतलब सेकंड, ठीक है। अब यहाँ पे सी जी एस में आपको समझाता हूँ, तो सी जी एस, सी क्या है, सेंटीमीटर, ये जी ग्राम है और एस सेकंड है, तो ये सी जी एस हुआ। तो देखो यहाँ पे एल वन क्या है हमारा, वन न्यूटन वाला, तो वन न्यूटन कौन सा है, ऐसा यूनिट है, तो वो क्या है, मीटर है। तो वन मीटर इक्वल टू कितना सेंटीमीटर होता है, वो हंड्रेड सेंटीमीटर होता है, मतलब क्या कि ten raise to two centimetre, ये वन मीटर होता है। और यहाँ पे एल टू क्या है हमारा, सी जी एस, जो डायन है, तो वो कितना होता है, one, one centimetre equal to one centimetre. तो यहाँ पे वन सेंटीमीटर मैं लिखता हूँ। तो देखो एम वन हमारा हुआ ten S to three gram, M two हुआ वन ग्राम, एल वन हुआ वन मीटर मतलब ten S to two centimetre, और ये एल टू कितना हुआ वन सेंटीमीटर। अब हम फाइंड करते हैं टाइम, तो यहाँ पे टाइम भी सेकंड में है और यहाँ पे टाइम भी सेकंड में है, तो मतलब यहाँ पे टी वन भी क्या होगा सेकंड और टी टू भी क्या होगा सेकंड। अब यहाँ पे हम फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, तो फॉर्मूला क्या हमारा, तो देखो यहाँ पे वैल्यू क्या है, एन वन की वैल्यू वन है, ये एन वन क्या है, न्यूमेरिकल वैल्यू है, ये क्या है, न्यूमेरिकल वैल्यू मतलब मैग्नीट्यूड। तो यहाँ पे क्या होगा, ये न्यूमेरिकल वैल्यू है, तो ये होगा एन वन वन है। उसके बाद क्या है, M one by M two, तो एम वन क्या है हमारा ten raise to three gram, मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ M one by M two, उसका पावर क्या है, तो power one, L one by L two, उसका पावर क्या है टू, तो सॉरी वन, बी का पावर वन है, और T one by T two का पावर क्या है माइनस टू, तो यहाँ पे क्या होगा माइनस टू। अब यहाँ पे मैं वैल्यू पुट करता हूँ, यहाँ पे वन तो one as it is into, यहाँ पे क्या है एम वन, तो एम वन क्या है ten raise to three gram, तो ten raise to three gram upon one gram raise to one. उसके बाद एल वन, तो एल वन क्या है हमारा ten raise to two centimetre, तो ten raise to two centimetre upon one centimetre raise to one, और ये क्या है टाइम वन सेकेंड, और ये भी क्या है time one second raise to minus two. तो आप चेक करोगे ये ग्राम ग्राम कैंसिल हुआ, ये सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल, और ये सेकेंड सेकेंड कैंसिल। तो क्या होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे one into ten raise to three into ten raise to two, देखो one into ten raise to three into ten raise to two, और ये वन है तो वन में लिखता हूँ यहाँ पे, तो ten raise to three into ten raise to two क्या होगा थ्री प्लस टू फाइव, तो ये होगा टेन रेस टू फाइव। तो ये क्या हुआ हमारा, हमने कन्वर्ट कर दिया, ये हमने एन टू फाइंड किया, लेकिन फिजिकल क्वांटिटी क्या होती है वो N one N two into क्या होता है, एन टू इंटू यूनिट होती है, तो इसके यूनिट क्या है जो हमको कन्वर्ट करनी है वो क्या है डायन। तो यहाँ पे क्या यूज होगा डायन। तो याद रखना वन न्यूटन ये आपको याद ही रखना है। वन न्यूटन इक्वल टू कितना होता है, टेन रेज टू फाइव डायन। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद में हम सेकंड क्वेश्चन लेते हैं इसी के बेस पे। अब सेकंड क्वेश्चन लेता हूँ, convert one joule of energy to erg. तो यहाँ पे क्या है, जूल है, किसकी यूनिट है, एनर्जी की। तो एनर्जी क्या होता है, तो यहाँ पे एनर्जी वो फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट होता है, मतलब यहाँ पे होता है M one L two T minus two. तो आपको याद क्या रखना है, तो एनर्जी का Dimensional formula. तो Dimensional formula बहुत इंपॉर्टेंट है, आप वापस Video देखिए, Dimensional formula बहुत इंपॉर्टेंट है। तो M one L two T minus two, तो ये हमको क्या मिला, ए की पावर क्या मिली वन, बी की पावर क्या मिली टू, और सी की पावर क्या मिली माइनस टू। तो याद रखना जो हमको गिवन है उसको हम एम वन लेंगे और जो हमको फाइंड करना है उसको एम टू लेंगे। तो वन जूल गिवन है तो वन जूल इक्वल टू कितना होगा, तो ये देखो यहाँ पे मास है, तो मास किसमें होता है, केजी में। उसके बाद यहाँ पे लेंथ है वो मीटर में होता है, तो यहाँ पे मीटर स्क्वायर होगा, और यहाँ पे टाइम है तो ये क्या होगा, सेकंड स्क्वायर। तो याद रखना है वन जूल इक्वल टू कितना होता है, वन के जी metre square upon second square. तो यहाँ पे देखो वन जूल है, यहाँ पे वन के जी है, तो एम वन की वैल्यू क्या है हमारे पास, वन के जी। तो आपको कन्वर्ट किसको करना है, एम वन को कन्वर्ट करना है एम टू के अंदर। तो वन के जी और यहाँ पे क्या है, अर्ग, अर्ग किसके यूनिट है, सी जी एस, जैसे हमने वहाँ पे किया था ना। तो न्यूटन थी एम के एस और जो सी जी एस कौन सी थी, डायन। सेम यहाँ पे एम के एस कौन सी है, जूल है, और सी जी एस कौन सी है, अर्ग है। तो अर्ग मतलब क्या, तो अर्ग का Dimensional formula क्या होगा, यहाँ पे वन अर्ग इक्वल टू होगा, यहाँ पे मैं लिखता हूँ उसका क्या होगा, वन अर्ग इक्वल टू, तो यहाँ पे जहाँ पे के जी है वहाँ पे ग्राम यूज होगा, तो ग्राम, जहाँ पे मीटर है वहाँ पे सेंटीमीटर होगा, और यहाँ पे क्या होगा, सेकंड स्क्वायर। तो ये हुआ अर्ग, तो इसमें हमको कन्वर्ट करना है, तो कितना होगा वो हमको फाइंड करना है। तो यहाँ पे एम वन इक्वल टू कितना है, वन के जी। तो अब हम एम टू, तो एम टू किसमें है, ग्राम में, तो मतलब यहाँ पे के जी को कन्वर्ट करेंगे ग्राम के अंदर, तो बड़ी क्वांटिटी को कन्वर्ट करेंगे छोटी क्वांटिटी के अंदर। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे होगा टेन रेस टू थ्री ग्राम। उसके बाद क्या है, यहाँ पे वन ग्राम है तो ये वन ग्राम होगा। उसके बाद टाइम है, उसके सॉरी लेंथ ले लेते हैं, तो लेंथ क्या है, एल वन और एल टू, तो यहाँ पे लेंथ मीटर है तो यहाँ पे वन मीटर होगा, मतलब ten raise to two centimetre, और यहाँ पे क्या है, एल टू वन सेंटीमीटर। उसके बाद टी वन और टी टू सेम है, वो क्या है, सेकेंड, तो यहाँ पे सेकेंड, तो मतलब वन सेकेंड, ठीक है, T one T two same है। अब फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, तो ये फॉर्मूला क्या है हमारे पास, तो ये म्यू टू इक्वल टू वो था mu one M one by M two divide by A, तो ए का पावर क्या है one upon L one by L two raise to B, उसका पावर क्या है टू, और T one by T two raise to C, उसका पावर माइनस टू है। तो वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं, यहाँ पे वैल्यू म्यू यहाँ पे वन है, सॉरी यहाँ पे एन वन होता है, तो ये वैल्यू वन है, तो एन वन इक्वल टू यहाँ पे और यहाँ पे एन टू होता है, ये न्यूमेरिकल वैल्यू। अब यहाँ पे क्या होगा, एम वन, तो एम वन की वैल्यू क्या है हमारे पास, एम वन है ten raise to three gram, तो ten raise to three gram upon one gram. यहाँ पे एल टू, तो एल टू क्या है, ten raise to two centimetre upon one centimetre उसका स्क्वायर, और यहाँ पे क्या है, one second by one second उसका पावर माइनस टू। तो क्या होगा, ये one as it is into ये टेन ग्राम ग्राम कैंसिल, तो ten raise to three gram, ये सेंटीमीटर सेंटीमीटर कैंसिल। अब यहाँ पे टू का पावर टू है तो टू टू जा क्या होगा फोर, तो इंटू क्या होगा टेन रेस टू फोर, और यहाँ पे क्या है सेकेंड सेकेंड कैंसिल, मतलब यहाँ पे वन, तो क्या होगा, यहाँ पे मैंने फोर लिखा है, ये क्या है फोर, टू का पावर क्या है टू, तो टू टू जा फोर, तो ten raise to three plus ten raise to four, ten raise to three into ten raise to four, तो थ्री प्लस फोर क्या होता है सेवन, तो क्या होगा टेन रेस टू सेवन, मतलब क्या कि वन जूल इक्वल टू क्या होगा टेन रेस टू सेवन अर्ग होगा। ये आपको याद रखना है, ये भी कभी-कभी एग्जाम में आता है, ये कन्वर्जन के ऊपर एग्जाम होता है, एग्जाम में क्वेश्चन होता है। अब हम थर्ड करेंगे डेरिवेशन ऑफ फॉर्मूला। अब थर्ड यूज करते हैं डेरिवेशन ऑफ फॉर्मूला। तो डेरिवेशन ऑफ फॉर्मूला में क्या है, तो मैं क्वेश्चन कराता हूँ आपको, क्वेश्चन में रीड करता हूँ। फर्स्ट एग्जाम्पल है फोर्स एफ, तो फोर्स एफ है on the bed, on the body depends on mass of the body, वो डिपेंड करते हैं mass of the body and acceleration of the body और acceleration of the body. Find the formula of force. तो आपने जो फोर्स का फॉर्मूला पढ़ा है क्या है, फोर्स इक्वल टू होता है एम इंटू ए। अब हम वो डिराइव करेंगे, तो देखो कैसे करना है, तो आपको क्वेश्चन अच्छे से रीड करना है। तो यहाँ पे फोर्स है, तो फोर्स एफ डिपेंड्स ऑन, तो जब भी डिपेंड्स आए तो सबसे पहले फोर्स है वो किसके ऊपर डिपेंड्स करता है, तो डिपेंड्स जब भी आए तब हम क्या यूज करेंगे, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल की साइन। किसकी साइन प्रोपोर्शनल की करेंगे, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल की। डिपेंड्स का मतलब प्रोपोर्शनल की साइन, ठीक है। उसके बाद है ऑन मास, तो यहाँ पे मास है, अब यहाँ पे मास का पावर हमको नहीं पता, तो यहाँ पे कुछ भी पावर हो सकता है, वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे पावर वन आ रहा है लेकिन हमको पता नहीं, आपको ऐसा मानो तो यहाँ पे क्या लेंगे हम वन, ए लेंगे, ए ना लो आप एक्स लो, कोई भी वेरिएबल लो, तो यहाँ पे एक्स लेता हूँ। उसके बाद क्या है of the body and acceleration a, तो acceleration a small a of the body, अब उसका पावर भी नहीं पता तो उसको मैं देता हूँ वाई। मैंने क्या वापस रीड करता हूँ, देखो फोर्स डिपेंड्स ऑन मास, उसका पावर नहीं पता, वो वन हो सकता है, टू थ्री कोई भी हो सकता है, तो यहाँ पे क्या लिखा है एक्स और एक्सेलरेशन और रेज टू वाई। अब यहाँ पे इसको मैं हटाएंगे तो प्रोपोर्शनल की साइन हम हटाते हैं तो यहाँ पे इक्वल टू पुट करता है और कांस्टेंट पुट करता है, जैसे आपने Class 10 में पढ़ा होगा। तो फोर्स इक्वल टू क्या होगा यहाँ पे, तो यहाँ पे होगा कांस्टेंट, प्रोपोर्शनल हटाएंगे इक्वल टू कांस्टेंट, और यहाँ पे होगा मास रेज टू एक्स और ए रेज टू वाई। अब हम पुट करेंगे Dimensional formula रिस्पेक्टिवली। तो एक्सर, सॉरी फोर्स का Dimensional formula क्या है, तो वो होता है M one L one T minus two, ये के एज इट इज कॉन्स्टेंट है। उसके बाद क्या है मास, तो मास का Dimensional formula क्या होता है, वो M one raise to X. अब यहाँ पे एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन का Dimensional formula क्या है, तो वो L one T minus two और उसका पावर क्या है वाई।
अब ये पावर मल्टीप्लाई होंगी तो मतलब क्या होगा, ये M one L one T minus two, वहाँ यहाँ पे क्या होगा के, ये होगा एम। अब यहाँ पे एम वन है और यहाँ पे वन इंटू एक्स क्या होगा एक्स, तो होगा एम रेस टू एक्स। अब यहाँ पे एल वन इंटू वाई क्या होगा वाई, तो एल रेस टू वाई। अब यहाँ पे T raise to minus two और इंटू वाई, तो क्या होगा माइनस टू वाई। समझ में आया? मैंने सिंपल मल्टीप्लाई किया, वन इंटू एक्स तो एक्स, वन इंटू वाई तो Y, minus two into Y तो माइनस टू वाई। अब हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, मास को मास के साथ कंपेयर करेंगे, एल को एल के साथ कंपेयर करेंगे और टी को टी के साथ कंपेयर करेंगे। तो चलो कंपेयर करते हैं। तो यहाँ पे मास को सबसे पहले मैं कंपेयर करता हूँ, तो एम वन इक्वल टू क्या होगा, एम रेस टू एक्स, तो यहाँ पे क्या मिलेगा वन इक्वल टू एक्स। देखो मैं वापस समझाता हूँ, यहाँ पे बेस सेम है तो पावर भी क्या होगा सेम, बेस सेम मतलब पावर सेम, तो क्या होगा M raise to one equal to M raise to X, base same है तो एम एम सेम मतलब क्या कि वन इक्वल टू एक्स। उसके बाद क्या है, तो एल वन इक्वल टू क्या है रेस टू वाई, तो यहाँ पे क्या होगा one equal to Y, base same तो पावर भी सेम। उसके बाद क्या है, टी का फाइंड करते हैं, तो T raise to minus two equal to T raise to minus two Y, तो बेस सेम है तो ये भी क्या होगा minus two equal to minus two Y. और ये माइनस टू नीचे जाएगा क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई में है, तो minus two by minus two equal to क्या होगा वाई, माइनस माइनस क्या होगा प्लस होगा, और यहाँ पे टू वन जा टू, तो ये वन इक्वल टू क्या होगा वाई, तो वाई की वैल्यू क्या मिली वन, यहाँ पे वाई की वैल्यू वन है और एक्स की वैल्यू वन है। अब ये जो वैल्यू है हम इक्वेशन नंबर टू में पुट करेंगे, तो मैं लिखता हूँ यहाँ पे put value of X and Y in equation number two. तो चलो पुट करता हूँ तो क्या मिलेगा, एफ इक्वल टू ये होगा K M raise to X है, तो एक्स की पावर क्या है वन, तो यहाँ पे वन, और एक्सेलरेशन की पावर भी क्या है वाई, वाई की पावर क्या है यहाँ पे देखो वाई की वाई, वाई की वैल्यू क्या मिली वन, तो यहाँ पे भी वन, तो मतलब एफ इक्वल टू क्या होगा के एम ए। अब यहाँ पे के को मैं हटा देता हूँ, तो एफ इक्वल टू क्या होगा एम इंटू ए। तो देखो यहाँ पे हमने डिराइव किया, तो फोर्स इक्वल टू क्या होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, तो एफ इक्वल टू क्या होता है एम इंटू ए। अब मैं सेकंड एग्जांपल लेता हूँ इसकी इसी बेस पे। अब सेकंड क्वेश्चन लेता हूँ, आप क्वेश्चन स्क्रीन पे देख सकते हो या तो N C, ये N C E R T solved example है, आप N C E R T में भी चेक कर सकते हो। मैं क्वेश्चन रीड करता हूँ। Consider a simple pendulum having bob attach to a string that oscillates under the action of gravity. Suppose that the period of oscillation of simple pendulum depends on the length. मतलब जो पीरियड दिया है, पीरियड मतलब क्या टाइम, तो जो टाइम है वो डिपेंड्स कर रहा है, तो times depends on its length. तो लेंथ क्या होता है यहाँ पे एल, उसका पावर नहीं पता, मतलब यहाँ पे पावर एक्स होगा। मैं वापस रीड करता हूँ, यहाँ पे जो लेंथ, यहाँ पे, यहाँ पे जो पीरियड है, पीरियड ऑफ ऑसिलेशन मतलब टाइम, वो डिपेंड्स करता है, डिपेंड मतलब प्रोपोर्शनल, और यहाँ पे लेंथ, तो लेंथ की पावर नहीं पता मतलब एक्स। उसके बाद क्या है mass of the bob small M, तो उसका भी नहीं पता पावर, तो रेस टू क्या करूँगा वाई।
And acceleration due to gravity g, उसका भी पावर नहीं पता तो यहाँ पे मैं लिखूंगा z, तो x y और z पावर है। उसके बाद क्या पूछा है, derive the expression for its time period of time period using the dimensional, मतलब Dimensional formula को यूज करके हमको क्या फाइंड करना है, इसका फॉर्मूला फाइंड करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या याद रखना होगा, इसका Dimensional formula. तो टाइम का Dimensional formula क्या होगा, तो यहाँ पे टाइम का Dimensional formula लिख देता हूँ, यहाँ पे टी वन होगा, यहाँ पे लेंथ है तो लेंथ का Dimensional formula क्या होगा, तो ये होगा एल वन, यहाँ पे मास है तो मास का Dimensional formula क्या होगा एम वन, और यहाँ पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है जी, मतलब क्या होगा एक्सेलरेशन है तो L one T minus two. अब ये सब वैल्यू हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करेंगे तो स्टेप क्या है, इसको अब हम हटाएंगे तो क्या होगा यहाँ पे टी इक्वल टू के, ये होगा L raise to x, M raise to Y और जी रेस टू जेड। तो देखो यहाँ पे प्रोपोर्शनल हटाएंगे तो इक्वल टू और के पुट करना है। अब यहाँ पे अब थर्ड स्टेप क्या है हमारा, ये जो Dimensional formula है यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करेंगे तो टाइम है तो ये क्या होगा M zero L zero T one, mass और लेंथ नहीं है तो मतलब जीरो, यहाँ पे के, अब यहाँ पे लेंथ तो लेंथ क्या है एल वन, उसका पावर क्या है एक्स, उसके बाद क्या है मास, उसका पावर क्या है वन, तो क्या होगा यहाँ पे रेस टू वाई, और यहाँ पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है तो वो L one T minus two है तो उसका पावर क्या होगा जेड। तो अब क्या मिलेगा हमको, अब यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा M zero L zero T one, ये के एज इट इज, ये वन इंटू एक्स क्या होगा एक्स, तो L raise to x, M in M है, वन इंटू वाई क्या होगा वाई, तो M raise to Y, L one into Z क्या होगा जेड, तो एल रेस टू जेड। <clears throat> अब यहाँ पे T raise to minus two into Z, तो क्या होगा T raise to minus two, और यहाँ पे क्या है जेड है, ये जेड लिखा है मैंने। अब हम क्या करेंगे, कंपेयर करेंगे, तो एम को एम के साथ कंपेयर, यहाँ पे एम ये रिया, एल को एल के साथ, देखो सबसे पहले एल एल को सिंप्लीफाई करो तो क्या होगा यहाँ पे M zero L zero T one, उसके बाद क्या है के एज इट इज, यहाँ पे एम लिखता हूँ तो एम रेस टू वाई, यहाँ पे एम है इसके लिए ऑर्डर वाइज लिखेंगे। अब यहाँ पे लेंथ दो है, देखो L raise to x, L raise to Y, L raise to Z, तो क्या होगा यहाँ पे L raise to x plus Z, क्योंकि बेस सेम है तो पावर का एडिशन, बेस सेम पावर का एडिशन, और ये T raise to minus two Z, तो क्या होगा यहाँ पे, तो ये होगा M raise to zero equal to M raise to Y. देखो क्या है, ये एम और एम को कंपेयर करना है, तो M raise to zero equal to M raise to Y, तो यहाँ पे बेस सेम है तो पावर भी सेम होगा, मतलब क्या कि जीरो इक्वल टू वाई। उसके बाद मैं फाइंड करता हूँ एल, तो यहाँ पे क्या है L raise to zero equal to L raise to x plus Z है, तो यहाँ पे क्या होगा zero equal to x plus Z. तो देखो यहाँ पे वाई फाइंड किया हमने, एक्स और जेड फाइंड करना है, तो ये दो वेरिएबल है, तो उसके पहले एक वैल्यू हमको पता होनी चाहिए, तो इसके लिए हम क्या, उसके बाद हम फाइंड करेंगे टाइम, तो टाइम पहले हम फाइंड करते हैं, तो टाइम का क्या है T raise to one equal to T raise to two into Z है, तो यहाँ पे बेस सेम मतलब पावर भी सेम, तो वन इक्वल टू क्या होगा टू इंटू जेड, तो ये, ये टू मल्टीप्लाई में तो नीचे जाएगा, तो ये क्या होगा one by two equal to Z.
तो यहाँ पे अब एक वेरिएबल मिल गया। अब ये वेरिएबल यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करेंगे। आपको सबसे पहले वन वेरिएबल फाइंड करना पड़ेगा। यहाँ पे दो वेरिएबल है, तो एक वेरिएबल हमने यहाँ टाइम से फाइंड किया, अब ये वेरिएबल यहाँ पे हम सब्स्टिट्यूट करेंगे तो क्या होगा, zero equal to x plus ये वन बाई टू है। अब ये वन बाई टू उधर जाएगा तो zero minus one by two होगा इक्वल टू एक्स, तो एक्स की वैल्यू क्या होगी, माइनस वन बाई टू। तो हमको एक्स की वैल्यू मिल गई, वाई की मिली और जेड की मिली। अब ये जो वैल्यू है हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करेंगे इक्वेशन नंबर टू में, तो क्या होगा यहाँ पे t equal to K L raise to, उसका पावर क्या है एल रेस टू एक्स मतलब माइनस वन बाई टू, उसके बाद क्या है मास रेस टू वाई तो जीरो और acceleration due to gravity raise to Z तो वन बाई टू। <clears throat> तो देखो मास जीरो है, इसको हम कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे टी इक्वल टू क्या मिलेगा, एक कांस्टेंट को भी निकाल देते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा L raise to minus two, L raise to minus two और क्या है G raise to one by two, L raise to minus two और G raise to sorry L raise to minus one by two और G raise to one by two. तो ये माइनस वन बाई टू है, इसको मैं नीचे ले जाता हूँ तो क्या मिलेगा G raise to one by two upon L raise to one by two. ये माइनस है तो नीचे जाएगा तो प्लस हो जाएगा। अब दोनों का पावर सेम है तो क्या पुट करेंगे L by G raise to one by two, दोनों का पावर सेम है इसलिए। तो अब वन बाई टू क्या होता है रूट, तो यहाँ पे क्या होगा under root of L by G. तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या होता है T equal to under root of L by G, लेकिन एक्चुअल क्या होता है T equal to two pi under root L by G. अब यहाँ पे टू पाई क्या है कांस्टेंट है, इसके वजह से यहाँ पे के लिखा है, तो यहाँ पे मैं के वापस लिख देता हूँ। तो के की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे टू पाई, क्या होगी टू पाई। अब यहाँ पे इसका लिमिटेशन ही ये है, किसका लिमिटेशन Dimensional formula, वो क्या है कि जो कांस्टेंट होता है वो डेरिवेशन में नहीं आता, उसका उसके बाद हम वही करेंगे कि लिमिटेशन ऑफ Dimensional formula. तो ये हमारा क्या हुआ सेकेंड एग्जाम्पल। अब मैं लास्ट एग्जाम्पल लेता हूँ तो आपको और ज़्यादा क्लियर हो, और उसके बाद हम लास्ट टॉपिक करेंगे लिमिटेशन। अब थर्ड क्वेश्चन में लेता हूँ लास्ट क्वेश्चन, आप क्वेश्चन स्क्रीन पे देख सकते हो। द वेवलेंथ लामड़ा, तो वेवलेंथ क्या हमारे पास लामड़ा है, ये वेवलेंथ है, तो wavelength lambda deep of matter wave may depends upon Planck constant है, तो प्लांक कांस्टेंट एच है, ये हमारा क्या है प्लांक्स कांस्टेंट, तो प्लांक्स कांस्टेंट। उसके बाद क्या है मास, तो मास है हमारे पास मास एम और वेलोस sorry mass M and velocity, हाँ वेलोसिटी we. उसके बाद क्या करना है of the particle using the method of dimensional dimension to derive the formula, मतलब क्या हमको Dimensional formula यूज करके हमको फॉर्मूला डिराइव करना है। तो यहाँ पे जो वेवलेंथ है वो डिपेंड कर रहा है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे लामड़ा प्रोपोर्शनल टू, ये सबसे पहले प्लांक कांस्टेंट है तो उसका पावर क्या होगा ये, उसका बाद मास है उसका पावर क्या होगा, यहाँ पे ए यूज़ किया है तो मैं एक्स यूज़ करता हूँ, यहाँ पे एक्स, यहाँ पे मैं वाई लेता हूँ और वेलोसिटी जेड। जैसे हमने पहले पिछले क्वेश्चन में किया वैसे। यहाँ पे क्या है, Planck constant h raise to x, mass raise to y और वेलोसिटी रेज टू जेड। तो सबसे पहले आपको Dimensional formula याद होने, होने चाहिए। तो वेवलेंथ का क्या होता है, वेवलेंथ लेंथ है, तो लामड़ा का क्या होगा, वो होगा एल वन, लेंथ है इसलिए एल वन। अब प्लांक कांस्टेंट का क्या होता है, तो ये होता है M one L two T minus one, ये याद रखना पड़ेगा, M one L two T minus one. उसके बाद मास है, तो मास का क्या होता है एम वन, और यहाँ पे वेलोसिटी है, तो वेलोसिटी का क्या होता है L one T minus one. अब ये जो सब्सटीट्यूशन हम यहाँ पे करेंगे, तो उसके पहले प्रोपोर्शनलिटी साइन हटाएंगे, तो लामड़ा इक्वल टू क्या होगा, के इक्वल टू के, ये h raise to x, m raise to y और वी रेज टू जेड होगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, तो ये होगा। अब देखो, अब वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे किसकी, Dimensional formula की। तो ला, लामड़ा क्या है, वो एल वन है, मतलब M zero L one T zero equals to यहाँ पे के। अब यहाँ पे क्या है, एच, तो एच क्या है हमारा, वो है M one L two T minus one, उसका पावर क्या है एक्स। उसके बाद क्या है मास, तो होता है M one raise to Y. उसके बाद क्या है वेलोसिटी, तो होता है L one T minus one raise to Z. अब हम मल्टीप्लाई करेंगे, तो मल्टीप्लाई मैं यहाँ पे करता हूँ, तो क्या है हमारे पास, ये M zero L one T zero equals to यहाँ पे के है, उसके बाद क्या है एम वन इंटू एक्स क्या होगा एक्स, तो एम रेज टू एक्स, उसके बाद होगा L raise to two x, उसके बाद होगा T raise to minus x, minus one into x minus x, उसके बाद होगा एम रेज टू वाई, उसके बाद होगा एल रेज टू जेड और T raise to minus Z. देखो मैंने मल्टीप्लाई किया ये पावर, जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में किया वैसे। अब हम मास को एक साइड लिखेंगे, लेंथ को और टाइम को, तो यहाँ पे M raise to zero, L raise to one और टी रेज टू जीरो। यहाँ पे के एज इट इज, सबसे पहले मास लिखेंगे, तो यहाँ पे एम रेज टू एक्स है, एम रेज टू वाई है, तो एम रेज टू क्या होगा एक्स प्लस वाई, पावर का एडिशन। अब यहाँ पे लेंथ लिखेंगे तो L raise to two x और प्लस जेड, उसके बाद क्या है टाइम, तो T raise to minus x और T raise to minus Z, ये माइनस एक्स माइनस जेड, सिर्फ पावर का एडिशन किया। अब हम कंपेयर करेंगे तो M raise to zero equal to क्या होगा M raise to x plus y, तो यहाँ पे बेस सेम पावर भी सेम, तो जीरो इक्वल टू क्या मिला एक्स प्लस वाई, ये फर्स्ट इक्वेशन में पुट करता हूँ। उसके बाद सेकंड, तो क्या है L raise to one equal to L raise to two x plus Z, तो वन इक्वल टू क्या होगा टू एक्स प्लस जेड होगा, ये मैंने सेकंड लिखी। अब थर्ड लिखता हूँ, तो T raise to zero equal to minus x minus Z, T raise to minus x minus Z, तो जीरो इक्वल टू क्या होगा माइनस एक्स माइनस जेड। अब देखो यहाँ पे देखो ये एक्स वाई है, ये एक्स जेड है और ये भी एक्स जेड है, मतलब इसमें हम क्या अप्लाई करेंगे एलिमिनेशन मेथड। तो देखो क्या है, तो one equal to two x plus Z और ये zero equal to minus x minus Z. तो देखो सिंपल, अगर हम एडिशन सिंपल करें तो ये दोनों कैंसिल हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको एलिमिनेशन मेथड आनी चाहिए जो Class 10 में थी। तो ये प्लस होगा तो plus Z minus Z cancel, तो आंसर क्या होगा यहाँ पे जीरो। ये टू एक्स माइनस एक्स तो क्या होगा यहाँ पे एक्स, और ये one plus one plus zero, तो यहाँ पे two x minus x x हुआ यहाँ पे क्या है, प्लस लिख देता हूँ, यहाँ पे वन प्लस प्लस जीरो क्या होगा, वन, तो मतलब एक्स इक्वल टू क्या होगा, वन। वापस समझाता हूँ, देखो one equal to two x, one equal to two x plus z, zero equal to minus x minus z, तो plus z minus z cancel, तो ये जीरो हुआ, two x minus x x होगा, वन प्लस जीरो वन होगा, तो एक्स की वैल्यू क्या मिली, वन। अब ये वन वैल्यू मैं यहाँ पे सब्स्टिट्यूट कर देता हूँ, या तो यहाँ पे, यहाँ पे मैं करता हूँ, तो जीरो इक्वल टू क्या होगा, ये माइनस एक्स की वैल्यू वन है माइनस जेड, तो ये इधर जाएगा तो प्लस जेड इक्वल टू क्या होगा, माइनस वन, तो एक्स की पावर वन, जेड की पावर माइनस वन। अब ये वैल्यू मैं यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करता हूँ तो वाई की वैल्यू मिलेगी, तो zero equal to one plus y, अब ये उधर जाएगा minus one left hand side जाएगा तो माइनस होगा, तो वाई इक्वल टू क्या होगा, माइनस वन, तो एक्स की power one, y minus one, z minus one. तो ये वैल्यू अब हम यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करेंगे तो क्या होगा, लामड़ा इक्वल टू ये होगा के एच रेस टू एच का पावर एक्स है तो मतलब वन, एम का पावर क्या है वाई मतलब माइनस वन, और वी का पावर क्या है माइनस वन। तो देखो यहाँ पे माइनस वन माइनस वन है तो प्लस करना हो तो ये डिवीजन में जाएंगे तो क्या मिलेगा, लामड़ा इक्वल टू ये होगा के एच ऊपर होगा, उसके बाद क्या होगा मास नीचे और वेलोसिटी नीचे, क्योंकि ये दोनों माइनस है, और power one power one, one लिखो के ना लिखो का मतलब क्या है सेम। तो लामड़ा इक्वल टू क्या मिला, के into H upon M V. अब इसके जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन है मैं लास्ट में आपको प्रोवाइड करूंगा। अब मैं लास्ट टॉपिक करूंगा, last topic limitation of dimensional formula. अब लास्ट टॉपिक करते हैं लिमिटेशन ऑफ Dimensional formula. तो इसके चार लिमिटेशन है, बहुत ईजी है, मैं रीड करके आपको मैं समझाता हूँ। This method gives no information about dimensional constant in the formula. जैसे हमने Dimensional formula पे हम एक हमने एक एग्जांपल किया था जो टी इक्वल टू क्या था, two pi under root L by G. तो यहाँ पे टू पाई की वैल्यू नहीं मिल रही थी, उसके बदले हमने के लिखा था। तो यहाँ पे जो के होता है उसकी वैल्यू हम नहीं फाइंड कर सकते। तो एग्जाम्पल है, फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे टू पाई या तो पाई हो, यहाँ पे वन टू थ्री हो, कोई भी नंबर हो, ये जो कांस्टेंट होता है हम Dimensional formula से हम फाइंड नहीं कर सकते। तो ये फर्स्ट है, this method gives no information about the dimensional constant, कौन सा कांस्टेंट है इन द फॉर्मूला, ये first. Second, we can not derive the formula for trigonometric function. जो ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है साइन कॉस टेन कॉट, वो सबके हम फॉर्मूला डिराइव नहीं कर सकते। और जो लॉग फंक्शन है, एक्सपोनेंशियल फंक्शन है, उसके हम Dimensional formula या तो फॉर्मूला डिराइव नहीं कर सकते। ये सेकंड लिमिटेशन है, we can not derive the formula of trigonometric function और लॉगरिथमिक फंक्शन। उसके बाद थर्ड है, it gives no information whether the physical quantity scalar और वेक्टर। तो स्केलर क्वांटिटी किसको बोलते हैं, वो क्वांटिटी सिर्फ जो मैग्नीट्यूड के ऊपर डिपेंड करे, मतलब सिर्फ वैल्यू के ऊपर। जैसे मैं स्पीड बोलता हूँ तो स्पीड इक्वल टू क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल 20 मीटर पर सेकेंड, तो ये स्पीड हुआ। लेकिन अगर मैं, मेरे को वेलोसिटी बोलनी है तो क्या होगा, 20 मीटर पर सेकेंड इन वेस्ट डायरेक्शन। तो ये मैंने वेस्ट लगा दिया, तो वेस्ट मतलब क्या, डायरेक्शन क्वांटिटी, और मैग्नीट्यूड मतलब क्या, स्केलर क्वांटिटी, मतलब स्केलर मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड, वेक्टर मतलब मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन। तो यहाँ पे क्या है, इट गिव्स नो इन्फॉर्मेशन, वो इन्फॉर्मेशन नहीं देती किसकी, वेदर द फिजिकल क्वांटिटी, कोई भी फिजिकल क्वांटिटी या तो स्केलर है या तो वेक्टर है। ये थर्ड लिमिटेशन। उसके बाद fourth limitation, the method of dimensional formula can not be use to derive the formula relation. मतलब क्या, मैं आपको एग्जांपल कराता हूँ, वी इक्वल टू क्या होता है, यू प्लस ए टी। अगर आप डेरिवेशन करने जाओ इसका तो ये आप नहीं कर पाओगे। इस, इसका रीज़न क्या है, क्योंकि बीच में क्या है, प्लस। तो ये जो रिलेशन है हम रिलेशन डिराइव नहीं कर सकते Dimensional formula से। तो जो प्लस है माइनस है वो हम डिराइव नहीं कर सकते। तो ये जो फॉर्मूला है वो हम डिराइव नहीं कर सकते। जैसा S is equal to U T plus half A T square, ये भी हम डिराइव नहीं कर सकते किससे, Dimensional formula से। तो ये सब क्या हुआ, लिमिटेशन। चार लिमिटेशन बहुत ईजी है, हम कांस्टेंट को डिराइव नहीं कर सकते, हम ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन या तो लॉग फंक्शन को डिराइव नहीं कर सकते। थर्ड, जो भी फिजिकल क्वांटिटी है वो स्केलर है और वेक्टर है वो नहीं बताता Dimensional formula. और फोर्थ, जो भी मेथड है Dimensional formula का वो रिलेशन फाइंड नहीं करता, मतलब यहाँ पे प्लस होगा या तो माइनस होगा, उसके लिए Dimensional formula हम डिराइव नहीं कर सकते। तो ये क्या था, ये आज हमने कवर किया dimensional formula, use of dimensional formula और लिमिटेशन ऑफ Dimensional formula.